Hello disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं ascending order of unlike fractions. जो हमारे Unlike fractions होते हैं उनको कैसे हम असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे। हमने अपनी पिछली वीडियोस में देखा कि जो like fractions होते हैं उनको कैसे असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर्स में लगाते हैं। चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि Unlike फ्रैक्शन जो हमारे होते हैं इनको कैसे असेंडिंग ऑर्डर में लगाते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता दूं, ये थोड़े से डिफ़िकल्ट होते हैं like फ्रैक्शन से, बट अगर आ, एक बार आप कॉन्सेप्ट इसका समझ जाओगे तो आपको ये आसान लगने लगेंगे। ठीक, चलिए इसको करते हैं। अब इनको करने के लिए आपको एक काम करना होगा और वो ये है कि इनके जो डिनोमिनेटर्स दिए होंगे, जितने भी फ्रैक्शंस दिए हों, इन सभी के डिनोमिनेटर्स का आपको एलसीएम लेना होगा। सबसे पहले एलसीएम ले करके ही सॉल्व होगा। और ये देखिए सॉल्व कैसे होगा, तो ये जो भी फ्रैक्शन है इनको डायरेक्टली आप असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं लगा सकते हैं। सबसे पहले आपको इनको like फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब ये like fractions में कन्वर्ट हो जाएंगे तभी आप इनको असेंडिंग और डिसेंडिंग में लगा सकते हो। तो like fractions बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले एलसीएम लेना पड़ेगा इनके डिनोमिनेटर्स का। तो चलिए हम इनके डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेते हैं। हमारे पास है five, six, two, three and ten. ये हमारे पास इनके डिनोमिनेटर्स हैं। इन सभी का हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। तो सबसे पहले इनके प्राइम फैक्टर्स करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम टू से करेंगे तो ये फाइव होगा, हो जाएगा, क्योंकि टू से फाइव डिवाइड होगा नहीं। सिक्स करेंगे तो two three ज़ार six, two one is two, three ये ऐसे ही आ जाएगा, टू फाइव ज़ार टेन। फिर करते हैं हम थ्री से कर लेते हैं तो ये फाइव हो जाएगा, थ्री वन इज़ थ्री, वन, ये थ्री वन इज़ थ्री, ये फाइव हो गया। फिर से हम फाइव से कर देंगे तो फाइव वन इज़ फाइव, ये वन, ये वन, ये वन और ये फाइव वन इज़ फाइव। हमारे पास जो आया है वो क्या है, टू थ्री फाइव। ये हमारे प्राइम फैक्टर्स आए। अब इनको जब मल्टीप्लाई कर लेंगे तो जो आएगा मल्टीप्लिकेशन करके टू थ्री फाइव, वही हमारा एलसीएम होता है। तो two three are six, six five are thirty, तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, थर्टी। अब ये जो थर्टी आया है वही हमारा एलसीएम है। अब इसमें हम देखते हैं कि हमें एलसीएम की ज़रूरत क्यों पड़ी है। देखिए अब ये जो भी एलसीएम आया है हमारे पास, अब हम क्या करेंगे, अब हमें इसको like फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, मतलब हमें इसके डिनोमिनेटर्स को सेम करना है। भाई like fractions में डिनोमिनेटर सबके सेम होते हैं, तो उसके लिए हमें एलसीएम की ज़रूरत पड़ेगी। तो एलसीएम आया है हमारे पास थर्टी। अब क्या करेंगे, एलसीएम की यहाँ पे ज़रूरत क्या है वो देखिए। तो सबसे पहले हम इस वाले को चेंज करेंगे, मतलब इसके हम डिनोमिनेटर को थर्टी करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका डिनोमिनेटर देखेंगे। इसका डिनोमिनेटर है फाइव। अब इस फाइव से इस थर्टी को डिवाइड कर देंगे। ठीक, इस फाइव से इस थर्टी को डिवाइड कर देंगे। डिवाइड करने पर जो भी नंबर आएगा, जो भी नंबर आएगा उसको हम दोनों मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे।
ठीक, आपको यही चीज़ याद रखनी है। एलसीएम आया हमारे पास, जो भी एलसीएम आएगा उसको हम क्या करेंगे, हर जितने भी फ्रैक्शंस दिए हैं सबके डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने पर जो भी आंसर आएगा सबसे हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए करते हैं इसको हम। अब देखिए ये हमारे पास टू बाई फाइव लिखा हुआ है पहले से, हम इसमें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे वो नंबर जो इसको डिवाइड करने पर हमें मिलेगा। तो जब हम थर्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा सिक्स, क्योंकि फाइव सिक्स आर थर्टी होता है तो हमें मिलेगा सिक्स। अब सिक्स को हम ऊपर नीचे मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें नीचे चाहिए थर्टी, मतलब हर फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में हमें होना चाहिए, हमारे पास थर्टी होना चाहिए, तभी तो वो लाइक फ्रैक्शन बनेगा। अब चलिए ये वाला करते हैं। तो अब इसमें देखिए क्या है, इसमें सिक्स है तो इसको सिक्स से डिवाइड करेंगे तो सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, फाइव आएगा, तो four multiplied by five upon six multiplied by five. फिर यहाँ पर क्या है, वन बाई टू है, तो, तो जब थर्टी को आप टू से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा फिफ्टीन। तो अब हम इसको फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में, ठीक है। अब इसमें देखते हैं तो ये थ्री है नीचे, तो थ्री से अब हम डिवाइड करेंगे इसको तो हमें मिलेगा टेन, तो वन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब जो एक बचा ये सेवन अपॉन टेन, अब जब टेन से इसको डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री, तो सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और टेन को भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए क्यों मल्टीप्लाई किया गया है, आपको अभी समझ में आ जाएगा। हम इसको पहले मल्टीप्लाई करके रख लेते हैं, तो टू सिक्स आर ट्वेल्व अपॉन हो जाएगा फाइव सिक्स आर थर्टी, ठीक, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी अपॉन थर्टी, सब में थर्टी आ जाएगा, fifteen upon thirty, ten upon thirty and twenty one upon thirty. अब देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो ये सब के सब फ्रैक्शंस किस में कन्वर्ट हो गए, लाइक फ्रैक्शंस में। अब अगर ये लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गए तो अब आपको असेंडिंग ऑर्डर में इनको लगाना आता है। आप कैसे लगाएंगे इनको असेंडिंग ऑर्डर में, इनके न्यूमरेटर्स को देखेंगे और न्यूमरेटर को देख करके इनको अरेंज कर देंगे, क्योंकि डिनोमिनेटर तो सबका सेम है। तो अब देखिए इसको जब हम असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे तो असेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या है, सबसे पहले सबसे छोटा, तो सबसे छोटा इसमें कौन सा नंबर है, टेन है, तो टेन अपॉन थर्टी हो जाएगा। फिर उसके बाद ट्वेल्व है तो twelve upon thirty, then fifteen upon thirty, उसके बाद है ट्वेंटी अपॉन थर्टी, लास्ट है ट्वेंटी वन अपॉन थर्टी। तो ये रहा इसका असेंडिंग ऑर्डर।
आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए मैं आपको एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इसमें क्या हुआ है। सबसे पहले हमें तो एक Unlike फ्रैक्शन दिया होगा, उसको बोलेंगे कि आप असेंडिंग ऑर्डर में इसको लगाइए। अब अगर Unlike फ्रैक्शन है तो हमें उसको असेंडिंग ऑर्डर में लगाने के लिए सब, सबसे पहले तो एक काम करना है और वो है इसको Unlik से लाइक में कन्वर्ट करना। ठीक, अब Unlike से लाइक में कन्वर्ट करने का ही ये पूरा प्रोसेस किया गया है। ये जो पूरा एक्स्ट्रा काम किया गया है ये और ये एलसीएम वाला, ये यही काम है कि जो Unlike है उसको लाइक में कन्वर्ट करना है। ठीक, बिना Unlike को लाइक में कन्वर्ट कर किए आप इसको असेंडिंग ऑर्डर में नहीं लगा सकते हैं। हाँ, वो दूसरी बात है कि आप इनको डिवाइड कर लें और डिवाइड करने पर आपको जो डेसिमल में मिल जाएगा तो आप कर सकते हो, लेकिन उसके अलावा आपको आपके पास कोई तरीका नहीं है जिसको आप ऐसे ही डायरेक्ट बता दो कि कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है और फिर आपको उसको लगा दो असेंडिंग ऑर्डर में। इसके लिए कोई भी तरीका नहीं है। तो सबसे पहले इसको Unlike को हम लाइक में कन्वर्ट करेंगे। अब उसके लिए करना ये होगा कि जो भी डिनोमिनेटर्स हैं उनका हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम आएगा जो भी, जो भी एलसीएम आएगा, अब जितने भी फ्रैक्शंस यहाँ पर दिए हैं हर फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से एलसीएम को डिवाइड करेंगे। एलसीएम को डिवाइड करने पर जो भी आंसर आएगा वो हम हर फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पर देखिए क्या किया था, यहाँ पर फाइव था तो फाइव को अगर हम थर्टी को फाइव से डिवाइड करते हैं तो हमें मिलता है सिक्स। तो सिक्स को हमने क्या किया, देखिए डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों से मल्टीप्लाई किया। यहाँ पर सिक्स था, सिक्स से डिवाइड करेंगे तो फाइव मिलेगा। अब फाइव को हमने ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई किया, यहाँ टू था, टू को जब हम टू से जब हम थर्टी को डिवाइड करेंगे तो हमें फिफ्टीन मिलेगा, तो हमने यहाँ पर फिफ्टीन ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया। अब यहाँ पर थर्टी को जब हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमें टेन मिलेगा, तो हमने टेन को ऊपर और टेन को नीचे से मल्टीप्लाई किया। फिर हमारे पास यहाँ टेन था तो टेन को जब हम थर्टी से डिवाइड करेंगे, सॉरी थर्टी को जब हम टेन से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री, तो थ्री को भी हमने क्या किया, ऊपर नीचे दोनों से मल्टीप्लाई किया। अब मल्टीप्लाई करके आप जब देखेंगे तो आपको एक लाइक फ्रैक्शन मिल जाएंगे, तो आपको लाइक फ्रैक्शन मिल जाएंगे। अब जब लाइक फ्रैक्शन मिल गए तो उनको आप ईजिली इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगा सकते हैं। तो आई होप आपको ascending order of unlike fraction समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning and keep growing.